omshanti. चौदह अक्टूबर के श्रोता में सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं, किसी के व्यर्थ समाचार को सुनकर इन्ट्रेस्ट बढ़ाने के बजाय फुल स्टॉप लगाने वाले परमत से मुक्त भवा। किसी की बातें हम सुनते हैं, किसी के जीवन में कुछ हो रहा है अच्छा बुरा, उसका इफेक्ट हमारे ऊपर नहीं होना चाहिए। कई बच्चे चलते चलते श्रीमत के साथ आत्माओं की परमत मिक्स कर देते हैं। जब कोई ब्राह्मण संसार का समाचार सुनाते हैं तो उसे बहुत इंटरेस्ट से सुनते हैं, क्योंकि चटपटी बातें होती हैं। कर कुछ नहीं सकते और सुन लेते हैं तो वह समाचार बुद्धि में चला जाता और बुद्धि क्या करती है, उसको बार बार एक एग्जाम्पल एग्जाम्पल के रूप में सामने ले आती है। जब आप कहीं फेल हो गए, आप वो सिचुएशन को लगा रहे उनके साथ भी तो ऐसे हुआ था, वो भी तो ऐसे करे थे। तो परमात्मा फिर कहते हैं, फिर टाइम वेस्ट होता, इसलिए बाप की आज्ञा है सुनते हुए भी नहीं सुन, सुनो। अब ये कैसे हो सकता है, सुनते हुए भी नहीं सुनो? भाई कान तो खोलें, कान में तो कोई वो गेट नहीं लगा कि भैया बंद कर दो उसको, आप साइलेंसर नहीं है। सुन लिया लेकिन उसको फीलिंग्स में नहीं कन्वर्ट किया, क्योंकि फीलिंग्स जो होती हैं वो फिर हमारे अंदर आ जाती हैं। आप बिना किसी के फीलिंग्स के किसी बात को सुनते हो तो ये वैसे ही हो गया जैसे कि आपने किसी चलते हुए इंसान के बारे में, अरे उसका एक्सीडेंट हो गया, ओहो अच्छा अच्छा चलो ठीक है, चलो आगे, आप आगे निकल गए, राइट। किसी किसी पराए के पराए के पराए देश में कई हज़ारों मील दूर कुछ हो रहा है, आप थोड़ी देर सुनोगे, ओह अच्छा अच्छा ऐसा हुआ, अच्छा वहाँ पे भूकंप आ गया, ओह, आपने सुना लेकिन आपने फीलिंग नहीं जनरेट करी उसके लिए। इसी तरीके से परमात्मा कहते हैं हमें भी किसी के बारे में, किसी के जीवन में, चाहे अपने साथी संबंधी हों, किसी जीवन में उतार चढ़ाव आ रहा है, ऊपर नीचे हो रहे हैं, हमें उसकी फीलिंग्स में नहीं आ जाना है, क्योंकि कहीं फिर हम क्रोध यूज़ कर लेंगे, अभिमान यूज़ कर लेंगे, गुस्सा आ जाएगा हमें, इरिटेशन होगी हमें। अगर कोई सुना भी दे तो आप फुल स्टॉप लगाओ। कोई आपके अंदर कोई गलत नेगेटिव बात सुना दे तो फुल स्टॉप लगाओ। जिस व्यक्ति का सुना उसके प्रति दृष्टि व व संकल्प में भी घृणा भाव नहीं हो, तब कहेंगे परमत से मुक्त। तो किसी ने आपको सुनाया कि आपके परिवार के किसी सदस्य के साथ में कुछ गलत किया किसी व्यक्ति ने, आपने सडनली बोला अरे ये तो इंसान बड़ा गंदा है, ये तो बिल्कुल भी इसके साथ ही ऐसा होना चाहिए, इसको तो सबक सिखाना चाहिए। परमात्मा तो घृणा भाव नहीं हो, क्योंकि फिर हम क्या होता है, रावण के बच्चे बन जाते हैं हम परमात्मा के बच्चे की जगह। हम रावण के बच्चे नहीं हैं। तो ये हमें हेल्प करता है, हमारे मन को साफ रखता है, हमारे हमें पापों से मुक्त रखता है। क्योंकि घृणा भी मन में क्रिएट करना किसी परमात्मा के बच्चे के प्रति वो भी गलत है। चाहे वो जितना भी गलत कर रहा हो, परमात्मा उसको अपने आप से देंगे कर्मों का फल। हमें अपने मन को मैला नहीं करना है, मन को मंदिर जैसा बनाना है। omshanti.